नमस्कार दोस्तों, mppsc 2022 के मेंस एग्जाम को लेकर एक बड़ा अपडेट है जो आपको मैं बताना चाहता हूं। तो पूरा अपडेट देखिएगा, क्या नया इस बार होने वाला है वो जल्दी से समझते हैं। तो आपको पता है कि 2022 का जो मेंस है वो 8 जनवरी से शुरू हो रहा है। तो 8 जनवरी से 13 जनवरी तक पूरे मेंस के पूरे 6 पेपर्स के एग्जाम आपके होने वाले हैं। इस बार यहाँ पेपर में आया हुआ भी है, आप पढ़ सकते हैं, मैं पूरा आपको डिटेल में बताता हूं। सिंगल शिफ्ट में राज्य सेवा मुख्य परीक्षा 2022 जारी किए गए Admit Card. देखिए, एक ही शिफ्ट में यानी एक बार में ही आपका एग्जाम होना है। Admit Card इसके जो हैं वो जारी हो चुके हैं और अभ्यर्थी mppsc की आधिकारिक वेबसाइट से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। इस बात का ध्यान रखें कि परीक्षा के 3 दिन पहले तक ही Admit Card डाउनलोड कर सकते हैं। परीक्षा 8 से 13 जनवरी तक होनी है। ये पूरा शेड्यूल है। पेपर, अ, जीएस का पेपर 1, 2, 3 और 4 लगातार 8, 9, 10, 11 तारीख को, 12 को हिंदी और व्याकरण का आपका पेपर है और 13 तारीख को हिंदी निबंध और प्रारूप लेखन है। पेपर का जो समय है वो 10 बजे से 1 बजे तक रहेगा। ये सभी पेपर हमारे 3 घंटे के होते हैं, तो 10 से 1 बजे का आपका समय रहेगा। लास्ट आपका जो पेपर है वो 10 से दोपहर 2 बजे तक रहेगा। दस हजार तीन सौ इक्यावन उम्मीदवार इस बार परीक्षा में बैठने वाले हैं, मेंस की परीक्षा देने वाले हैं और पदों की संख्या यानी पोस्ट कितनी है तो वो है 457। तो ये जितने भी विद्यार्थी mppsc mains 2022 देने जा रहे हैं वो इसका थोड़ा सा ध्यान रखें। और इसके अलावा दो छोटी सी इंफॉर्मेशन मैं आपको और देना चाहता हूं। अगर आप इंदौर में हैं तो हमने मंडे यानी सोमवार को एक बहुत अच्छा करियर गाइडेंस सेमिनार रखा है, जिसमें आपको इनका नाम आपने सुना ही होगा, सिम्मी यादव जी जो हैं, डबल बार इन्होंने डिप्टी कलेक्टर पर, आ, सिलेक्शन लिया है, डिप्टी कलेक्टर का पद हासिल किया है। तो ये काफी समय से एक चल रहा था कि विद्यार्थियों को हम एक ऐसा मार्गदर्शन प्लस आंसर राइटिंग और टॉपर्स कैसे एग्जाम निकालते हैं इसको लेकर हम कोई एक अच्छा प्रोग्राम करें। तो इसमें फिर आप इसको अटेंड कर सकते हैं इस प्रोग्राम को। 8 जनवरी को ये एग्जाम आपका ये सेशन होने वाला है दोपहर 12 बजे, और ये सभी के लिए फ्री है, winners के विद्यार्थियों के लिए तो है ही, लेकिन बाहर से भी अगर आप हैं तो आप जुड़ सकते हैं। लेकिन आपको एक रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, ये क्यूआर कोड है, मैं लिंक लगवा दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो आप उस पर रजिस्ट्रेशन करा के अपनी डिटेल्स दे दीजिएगा ताकि हमें पता रहे कि कितने विद्यार्थी आ रहे हैं। ठीक है, बाकी कोई चार्जेस नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो आप 8 जनवरी को 12 बजे winners institute में आकर इस, अ, सेमिनार को, इस वर्कशॉप को अटेंड कर सकते हैं, जिसमें पूरी रणनीति, अ, सिम्मी यादव जी जो है अपनी शेयर करेंगी। साथ ही उन्होंने कैसे आंसर राइटिंग और बाकी चीजों को इंप्रूव किया, कैसे 2 बार डिप्टी कलेक्टर पद हासिल किया, ये सारी अपनी जो अनुभव है वो शेयर करने वाली है। और इस संडे को यानी रविवार को 7 जनवरी को मैं एक क्लास लेकर आ रहा हूं जो mppsc मैथ्स को लेकर रहने वाली है, मेंस को लेकर। तो 3 मार्कर, 5 मार्कर, 11 मार्कर सारे अलग-अलग प्रकार के प्रश्नों पे हम चर्चा करेंगे। दो टॉपिक्स को हम सॉल्व करने वाले हैं, समीकरण और लाभ हानि। तो इनसे जुड़े हुए कुछ प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस और पूरा कि क्या ध्यान रखना है, 3 मार्कर, अगर 3 मार्कर का क्वेश्चन है, 5 मार्कर का, 11 मार्कर का है, तो कैसे आप अच्छे से कर सकते हो, क्योंकि मैथ्स से जनरली काफी लोगों में डर है और इसको इग्नोर करके ही चलते हैं, लेकिन अगर थोड़ा सा सीरियसली पढ़ लें तो आप आराम से इसको कर सकते हो। इसके अलावा अगले संडे यानी 14 जनवरी को हम एक हमारी किताब सभी को फ्री डिस्ट्रीब्यूट करने वाले हैं। MPPSC की किताब है ये और ये इसी विषय को लेकर है। हम इस संडे करने वाले थे, पर क्योंकि अभी सारे विद्यार्थी मेंस और बाकी चीजों में लगे हुए हैं तो हमने इसको अगले संडे पे शेड्यूल करा है। तो 14 जनवरी को मैं एक 2 घंटे का ऑफलाइन सेशन लेने वाला हूं और उसके बाद हर स्टूडेंट को ये किताब फ्री मिलने वाली है। तो ये नेक्स्ट संडे रहेगा। ये वाली क्लास यूट्यूब पे रहेगी और 14 जनवरी को ऑफलाइन क्लास रहेगी और उसी में जो भी उस क्लास को अटेंड करेगा उसको आखिरी में ये किताब फ्री मिलने वाली है जो mppsc के मेंस को लेकर हमने बनाई है और ये बहुत काम आपके आएगी। इस किताब को आपको पढ़ने को, पढ़कर जब आप देखेंगे तो आपको मजा आएगा। तो ये कुछ अपडेट्स थे जो मुझे लगता है कि आपको बताना चाहिए था। तो आप सभी विद्यार्थी जो mppsc का मेंस 2022 देने जा रहे हैं, आप सभी को मेरी तरफ से, पूरे winners परिवार तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं। ऑल the best. बहुत अच्छे से अपना पेपर दीजिए और जल्दी से जल्दी अपना सपना पूरा करिए। Thank you. जय हिंद।